दोस्तों आईपीएल टी ट्वेंटी लीग में हर कोई फैंटेसी खेल ढेर सारा पैसा तो विन करना चाहता है, लेकिन फैंटेसी खेलने वाले 90 परसेंट ऐसे लोग हैं जो मेहनत करने से डरते हैं। और दोस्तों, मुझे लगता है कि 90 परसेंट के अंदर 70 परसेंट ऐसे लोग हैं जो ये सोचते हैं, यार हम फैंटेसी की फील्ड में मेहनत करने को तो तैयार है, लेकिन हमें एटलीस्ट इस बात की तो श्योरिटी मिले कि हम फैंटेसी की फील्ड में मेहनत करेंगे तो उसके बदले हमें सक्सेस मिलने वाली है। तो अब दोस्तों, आप लोग आज मेरा ये वीडियो पूरा देखिएगा, आपको इस बात का पता चल जाएगा अगर आप लोग फैंटेसी की फील्ड में मेहनत करते हैं तो आपको कैसे सक्सेस मिल सकती है। वैसे दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि भाई आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे हैदराबाद और पंजाब टीम के बीच खेले जाने वाले आईपीएल टी ट्वेंटी लीग के मैच नंबर चौदह के फैंटेसी प्रेडिक्शन के बारे में। और आज इस वीडियो के माध्यम से हम पता लगाएंगे कि भाई आज इस टी ट्वेंटी मैच में कौन कौन से बल्लेबाज रन बना सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात भाई, वो बल्लेबाज रन क्यों बना सकते हैं। सिमिलर वे में दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम पता लगाएंगे कि भाई आज इस टी ट्वेंटी मैच में कौन कौन से गेंदबाज विकेट निकाल सकते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट बात भाई, वो गेंदबाज विकेट क्यों निकालेंगे। अब दोस्तों ये सब कुछ सुनने के बाद आप सोचोगे क्या भाई वाकई में मैच स्टार्ट होने से पहले हम ये सारी बातों का पता लगा सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, मैं आप सबको एक ही बात कहूंगा कि दोस्तों हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ तो आप नहीं कह पाएंगे कि इस मैच में ये बल्लेबाज इतने ही रन बनाएगा, लेकिन दोस्तों हाँ ये बात जरूर है कि अगर आप लोग हमारी वीडियोस को पूरा देखते हैं तो निश्चित तौर पे आप इस बात का अनुमान लगा पाएंगे कि इस मैच में कौन सा बल्लेबाज कैसी परफॉर्मेंस कर सकता है या इस मैच में कौन सा बल्लेबाज अप्रोक्सीमेटली कितने रन स्कोर करेगा या कौन से गेंदबाज को कितने विकेट मिल सकते हैं। कैसे क्यों आप ये वीडियो पूरा देखिए तो सही, आपको सारी बात खुद ब खुद समझ आएगी। अब दोस्तों देखिए, मैं आप सबको एक छोटा सा एग्जांपल देना चाहूंगा कि आज ये मैच हैदराबाद की टीम का है और इनकी टीम ने अपना पिछला टी ट्वेंटी मैच भाई लखनऊ की टीम के साथ खेला और उसी टी ट्वेंटी मैच के वीडियो मैंने आपको समझाया था कि भाई जो हैदराबाद की टीम है इनके बल्लेबाजों की सबसे बड़ी कमजोरी है स्पिन गेंदबाजी, और स्पिन गेंदबाजी मैंने आपको दो विकल्प दिए, एक तो था ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज का, दूसरा था लेग स्पिन का। और मैंने आपको एक चीज कही थी, टॉस के टाइम अगर लोकेश राहुल इस बात की गारंटी देता है कि इस मैच में कृणाल पांड्या को गेंदबाजी करवाऊंगा, मैं ये नहीं कह रहा कि वो कृणाल पांड्या उस मैच में हंड्रेड परसेंट विकेट लेगा, बस मुझे लोकेश राहुल से इस बात की श्योरिटी चाहिए कि वो इस मैच में कृणाल पांड्या से गेंदबाजी करवाएगा। मैं आंख बंद करके पांड्या को टीम में लूंगा। और साथ ही मैं आपको बताया था भाई लेग स्पिन गेंदबाज कैसे इनकी टीम के बल्लेबाजों को आउट कर सकते हैं। उसी टी ट्वेंटी मैच में भाई टॉस के टाइम लोकेश राहुल ने कोई अपडेट नहीं दी कि इस मैच में कृणाल पांड्या को गेंदबाजी करवाऊंगा या नहीं करवाऊंगा, लेकिन उसी टी ट्वेंटी मैच में लखनऊ का टीम दो लेग स्पिन गेंदबाजों के साथ खेला, मैंने सीधे ही दोनों लेग स्पिन गेंदबाजों को टीम में शामिल किया, स्पेशली अमित मिश्रा को। और दोस्तों मिश्रा की शानदार गेंदबाजी के चलते मैंने जो head to head contest win किए उनमें वन साइड विन कर लिया। अब दोस्तों यहाँ सोचने वाली बात यह है कि मान लीजिए आप लोग grand league को टारगेट करते हैं, आप चाह रहे हैं भाई उनचास रुपए में दो करोड़ रुपए मिल जाए, तो मैं आपको कहूंगा यार आप थोड़ा सा अपना बजट बढ़ाइए और सोचिए कि सौ रुपए में दो करोड़ रुपए मिल जाए, क्योंकि आप एक टीम कॉम्बिनेशन ऐसे बनाइए कि आज इस मैच में लोकेश और कृणाल पांड्या को गेंदबाजी देगा, एक बनाइए इस मैच में लोकेश और कृणाल पांड्या को गेंदबाजी नहीं देगा। अब दोस्तों मैं ये नहीं कह रहा अगर आप इस तरह से दो कॉम्बिनेशन बनाएंगे तो हंड्रेड परसेंट grand league को जीत जाएंगे, लेकिन दोस्तों आपके grand league के विन करने के चांस इंक्रीज होंगे और दोस्तों grand league में अच्छी परफॉर्मेंस करने के चांस भी इंक्रीज होने वाले हैं। कैसे क्यों सारी बात इस वीडियो में समझाऊंगा, बस आज ये वीडियो को पूरा देख लेना और वीडियो देख के अगर आपको कुछ भी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना आपकी नैतिक जिम्मेदारी है और साथ में फैंटेसी खेलने वाले अपने दोस्तों को वीडियो को भी जरूर शेयर करना। सबसे पहले दोस्तों आज बात करते हैं अनमोल प्रीत की।
दोस्तों देखिए अनमोल राइट हैंड बल्लेबाज है, लखनऊ के साथ टी ट्वेंटी मैच में एक्सपेक्टेशन नहीं था कि ये इस मैच में पार्टिसिपेट करेगा, लेकिन राइट हैंड बल्लेबाज था तो कृणाल पांड्या के इनके सामने गेंदबाजी अच्छी करने के चांस इंक्रीज हुए हैं। हालांकि पहले मैच में इकतीस स्कोर किया, लेकिन वापस से मैं कहूंगा कि इस टी ट्वेंटी मैच में जब अनमोल बल्लेबाजी करेगा और सामने वाली टीम में कोई ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है तो वो इस बल्लेबाज को परेशान कर सकता है। फिर दोस्तों बात करते हैं मयंक की। तो देखिए मयंक ने पहले मैच में सत्ताईस, दूसरे में आठ बनाया। मैंने जब पहला मैच था उसी दिन आपको साफ साफ कहा था कि यार मयंक एक ऐसा बल्लेबाज है जिसको आईपीएल टी ट्वेंटी लीग में लेग स्पिन गेंदबाज सबसे ज्यादा परेशान करते हैं, क्योंकि आईपीएल में लेग स्पिन गेंदबाजों की पिछले इक्कीस गेंद में ये आउट हुए चार बार और रन बनाए बाईस। यानी दोस्तों दिक्कत कहां हो गई मयंक को लेग स्पिन गेंदबाज से। और आपने देखा होगा शायद से पहले मैच में लेग स्पिन नहीं आउट किया और दूसरे मैच में दोस्तों मैंने आपको जो दूसरा मैच लखनऊ की टीम के साथ था, मैच स्टार्ट होने से पहले कृणाल पांड्या के सामने इनकी परफॉर्मेंस के बारे में बताया था और उसी मैच में कृणाल पांड्या इनको लेके बना। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी वीकनेस कहां है लेग स्पिन के सामने। और हम क्या एक्सपेक्टेशन करते हैं कि देखो ऐसा नहीं है कि लेग स्पिन गेंदबाज आएगा पहली गेंद में मयंक को आउट कर देगा, हमें यह भी देखना है कि अपोनेंट टीम का जो लेग स्पिन गेंदबाज है उसको कप्तान गेम के कौन से फेस में यूज करेगा। मान लीजिए लेग स्पिन गेंदबाज है टीम के पास कोई ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है नहीं, तो दोस्तों कप्तान तो लेग स्पिन को पावर प्ले के बाद ही यूज करेगा और अगर पावर प्ले तक मयंक बल्लेबाजी करता है तो आराम से तीस से पैंतीस रन बना सकता है। तो बड़ी इसलिए दोस्तों आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि कौन से मैच में किस बल्लेबाज के कितना रन स्कोर करने के चांस है। अब दोस्तों अपोनेंट टीम के गेंदबाजों के सामने बात करेंगे तो देखिए आज पंजाब की टीम में हरप्रीत बरार नाम का गेंदबाज है। अभी तक आईपीएल दो हज़ार तेईस में कोई खास कमाल परफॉर्मेंस नहीं है क्योंकि शिखर धवन ने भाई इसको गेंदबाजी करवाई नहीं है। अब जब शिखर धवन ने गेंदबाजी नहीं कराई तो भाई विकेट कहां से लेगा, करवाई है ज्यादा नहीं करवाई है। अब दोस्तों देखिए कृणाल पांड्या की बात करें, लखनऊ टीम ने पिछला मैच इनके साथ खेला तो उससे पहले कृणाल पांड्या ने भी गेंदबाजी नहीं की थी। तो मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आज इस टी ट्वेंटी मैच में एक टीम कॉम्बिनेशन बनाइए कि मैं हरप्रीत बरार को टीम में ले रहा हूं कि आज इस मैच में हरप्रीत को गेंदबाजी मिलेगा। दूसरा टीम बनाइए भाई हरप्रीत को आज इस टी ट्वेंटी मैच में गेंदबाजी नहीं मिलेगा। तो मयंक की बात करें तो मयंक की दोस्तों आज बैटल हो सकते हैं हरप्रीत और राहुल चाहर के सामने, तो आप इस बात को ध्यान रखना। और राहुल वैसे भी दोस्तों आईपीएल के अंदर तीन बॉल में इनको एक बार आउट कर चुके हैं और एक ही रन स्कोर करने दिया था। इसके बाद देखिए नंबर तीन पे आपके त्रिपाठी बल्लेबाजी कर रहे हैं और त्रिपाठी के बारे में दोस्तों मैंने आपको बताया काफी पॉजिटिव इंटेंट के साथ बल्लेबाजी करता है और हैदराबाद की टीम का सबसे अच्छा बल्लेबाज है। तो जब भी आप लोग फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाएंगे तो अपनी फैंटेसी टीम में त्रिपाठी को जरूर लीजिए। हालांकि दोस्तों देखिए कोई भगवान तो है नहीं कि हर ही मैच में परफॉर्मेंस करेगा, पहले में जीरो पे आउट हुआ लेकिन दूसरे टी ट्वेंटी मैच में पैंतीस रन बनाए और अपनी टीम के लिए सबसे अच्छी बल्लेबाजी करी। तो राहुल तो दोस्तों आपका एक ऐसा प्लेयर है जिसको आप लोग फैंटेसी टीम में लेंगे और इनसे कुछ ना कुछ रन की एक्सपेक्टेशन आप करके चलेंगे। इसके बाद बात करते हैं एडम मैक्रम की। दोस्तों देखिए पिछले मैच में गेंदबाजी दो ओवर की है और मैंने आपको समझाया था एडम मैक्रम के टीम में आ जाने से अब टीम ऑफ प्ले गेंदबाजी इनसे करवाना स्टार्ट कर देगा। इवन ये खुद ही कप्तान है तो ये गेंदबाजी करेगा ही। प्लस में दोस्तों देखिए ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज ने परेशान किया आईपीएल में पिछली उनतीस गेंद जो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों किसने के लिए वहां पे चार बार आउट हुआ। तो आपको समझ आ रहा है ना कौन से ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने इसके आउट होने के चांस बन रहे हैं। तो यहां से दोस्तों आप इस बात का पता लगा रहे हैं कि भाई इस टी ट्वेंटी मैच में अगर हैदराबाद टीम के बल्लेबाज चलते हैं तो अपोनेंट टीम के स्पिन गेंदबाजों को नहीं चलना चाहिए। अगर अपोनेंट टीम के स्पिन गेंदबाज चलते हैं तो हैदराबाद टीम के बल्लेबाज नहीं चलेंगे। तो दोस्तों आप लोग अपने फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन दो बनाइए और जीएल में शानदार परफॉर्मेंस कर पाइए। अगर दोस्तों आप और भी ज्यादा फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना सकते हैं जीएल के अंदर तो बना लीजिए, इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो के अंदर है। अब आप देखिए राहुल के सामने हरप्रीत की बात कर रहा हूं, ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है, पांच बॉल में चार रन देके एक बार आउट कर दिया। राहुल चहर के सामने सत्रह बॉल में तीस बनाए, दो बार आउट हुआ। एडम मैक्रम की बात की जाए तो हरप्रीत के सामने दोस्तों डेंजर है, नौ बॉल में तेरह किया, एक बार आउट हो गया। तो सिंपल सी बात मैं आपको क्या समझा रहा हूं कि भाई इस मैच में हैदराबाद की टीम के बल्लेबाज रन बनाएंगे तो अपोनेंट टीम के स्पिन गेंदबाजों को फ्लॉप होना बनता है। अगर अपोनेंट टीम के स्पिन गेंदबाज चलते हैं तो इस मैच में हैदराबाद टीम की बल्लेबाजी फ्लॉप हो सकती है। या सिंपल सी बात है, आप लोग टीम कॉम्बिनेशन नहीं बना पाएंगे इसके बेस पे। अब आइए आगे, आगे बात करते हैं नंबर पांच पे हैरी ब्रूक है। हैरी ब्रूक का दोस्तों पहला मैच उठा लो आप, छोड़ो, जब हैदराबाद की टीम ने पहला मैच खेला मैंने पहले ही दिन कहा यार हैरी ब्रूक को लेग स्पिन गेंदबाज परेशान करते हैं। हैरी ब्रूक को अगले दोनों टी ट्वेंटी मैच में लेग स्पिन गेंदबाजों ने आउट कर दिया। अब मैंने आपको साथ में एग्जांपल क्या दिया था कि पाकिस्तान टीम के साथ इनकी टीम ने सात टी ट्वेंटी मुकाबलों की टी ट्वेंटी श्रृंखला खेली। उस टी ट्वेंटी श्रृंखला में जब भी पाकिस्तान टीम लेग स्पिन गेंदबाज को ना खिलाए बल्ले से धमाकेदार परफॉर्मेंस है, और जब भी लेग स्पिन गेंदबाज को खिलाए बल्ले के साथ परफॉर्मेंस टाइट फिश हो गया। यानी आपको क्या समझ आ रहा है कि आज इस टी ट्वेंटी मैच में जो हैदराबाद की टीम है उनकी टीम इनको ज्यादा सामने ना आने दे लेग स्पिन गेंदबाज के सामने, तो परफॉर्मेंस करने के चांस इंक्रीज हो जाएंगे। भाई जो आपकी पंजाब की टीम है उसमें एक ही लेग स्पिन गेंदबाज है जिसका नाम राहुल चहर है। अब दोस्तों एक ही काम हो सकता है कि जो हैदराबाद की टीम है वो ये कहे कि हैरी ब्रूक राहुल चहर के सामने ज्यादा बल्लेबाजी ना करे, हम इस बात का ध्यान रखेंगे, ठीक है। वो इस बात का ध्यान रखे चहर के सामने ज्यादा गेंदबाजी ना करे और ये बाकी गेंदबाजों के सामने रन बटोर ले। अगर चहर के सामने ज्यादा गेंद इन्होंने खेली तो इस मैच में परफॉर्मेंस करने के चांस कम हो रहे हैं। फिर आ जाओ आप बात करो वॉशिंगटन सुंदर के बारे में। सुंदर की बात करें तो भाई स्पिन गेंदबाजों के सामने कोई पावरफुल स्ट्राइक रेट इनका है ही नहीं। आप देखो ना लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने 26 बॉल में कुल 17 रन बनाए, एक बार आउट हो गया। ऑफ ब्रेक गेंदबाजों के सामने ज्यादा खेला ही नहीं है, चार बॉल में तीन रन किया, आउट नहीं हुआ। ऑर्थोडॉक्स स्पिन की छह बॉल में तीन रन बनाया, यानी कि सुंदर का भी जो स्ट्राइक रेट है वो स्पिन के सामने है ही नहीं। तो दोस्तों आपको समझ आ रहा है ना कि इनकी टीम की कमजोरी स्पिन गेंदबाजी क्यों है। और ये सारे लॉजिक दोस्तों जो मैं आपको इस वीडियो में शेयर कर रहा हूं ना, ये सारे लॉजिक आपको यूट्यूब पे किसी दूसरी वीडियोस में देखने को नहीं मिलेंगे। और सिंपल सी बात है, इसलिए मैं आप सबको कहता हूं कि आप रियल टैलेंट को आइडेंटिफाई करें और उसको आप सपोर्ट करना स्टार्ट कर दें। मैं ये नहीं कह रहा कि जो प्रेडिक्शन मैं कर रहा हूं ये प्रेडिक्शन हर एक मैच में एक्यूरेट होगी, हो सकता है एक दो मैच मेरे अगेंस्ट भी जाएंगे, लेकिन दोस्तों संभावना ये है कि जो प्रेडिक्शन आपको शेयर की जा रही है इनके सक्सेस होने के चांस काफी ज्यादा है। अब चलिए बात करते हैं pitch report की। अब दोस्तों पिच की बात करें तो ये मैच हैदराबाद में है, यहाँ का पिच है भाई बैटिंग पैराडाइज। कैसा पिच है? बैटिंग पैराडाइज पिच है। अब आप लोग कहोगे भाई बैटिंग पैराडाइज पिच आप बता रहे हो हैदराबाद का है, तो उस पिच पे स्पिन गेंदबाज कैसे अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं? तो दोस्तों देखिए इसी वेन्यू के ऊपर मैं आपको समझा रहा हूं, इसी वेन्यू के ऊपर पिछला टी ट्वेंटी मैच राजस्थान हैदराबाद की टीम के बीच था। इसी मैच में आप देखिए राजस्थान की टीम ने बल्लेबाजी कर दो का टारगेट सेट किया, यानी पिच तो बैटिंग पैराडाइज था, लेकिन उसी बैटिंग पैराडाइज पिच पे हैदराबाद की जो टीम है सिर्फ एक बना पाई। यानी दोस्तों बात बड़ी सिंपल है, आपको समझना पड़ेगा कि भाई देखो पिच क्रिएटर ने बैटिंग पैराडाइज पिच तैयार कर दिया, इसका ये मतलब नहीं है कि उस पिच पे रन बनेंगे ही बनेंगे। ये दोस्तों उस पिच पे बल्लेबाजी करने वाले बल्लेबाजों पर डिपेंड करता है कि वो कंडीशन का कितने अच्छे से यूज करते हैं। अगर सही से कंडीशन को यूज करेंगे तो रन बनाएंगे, अगर यूज नहीं कर पाएंगे तो रन नहीं बना पाएंगे। तो हैदराबाद की टीम इसी वेन्यू पे स्कोर नहीं कर पाई थी। अब दोस्तों देखिए अगर इसी टी मैच के अंदर हैदराबाद की टीम पहले बल्लेबाजी करती और इनका टीम पहली पारी में एक सौ अड़तीस टारगेट सेट करता, और मैंने पिछली बार भी कहा था कि हैदराबाद में जो पिच है बैटिंग पैराडाइज है, तो आप लोग कहते हैं नहीं भाई तूने गलत रिपोर्ट शेयर कर दी, इस विकेट पे तो स्कोर कर पाना मुश्किल काम है, क्योंकि हैदराबाद की टीम पहले बैटिंग कर गई थी। तो ये चीज है ना, मैं आपको यही बात समझा रहा हूं कि भाई उस पिच पे पर्टिकुलर बल्लेबाजी करने वाले बल्लेबाजों पे डिपेंड करता है कि पिच कैसा है, क्योंकि आपको ये चीज नहीं देखना कि यार उस पिच पे रन नहीं बने, आपने ये देखना है क्या उस पिच के ऊपर दोनों टीम के जो बल्लेबाजों ने बल्लेबाजी की, दोनों टीम ने रन स्कोर नहीं किया। ऐसा नहीं है कि एक टीम ने स्कोर नहीं किया और दूसरी टीम ने कर दिया, आप कह रहे हो नहीं भाई यहाँ इस पिच पे बल्लेबाजी करना मुश्किल था, क्योंकि दोस्तों आप इस वेन्यू पे खेल के पिछले तीन टोटल तीन टी ट्वेंटी मैचेस की बात कर लो, इस मैच में तो हैदराबाद टीम का बैटिंग कोलैप्स कर गया। पच्चीस सितंबर दो हज़ार बाईस की बात है, ऑस्ट्रेलिया टीम इंडिया के बीच मैच था, इस मैच में ऑस्ट्रेलिया टीम ने एक सौ छियासी का टारगेट सेट किया, टीम इंडिया ने एक सौ सत्तासी बना के मैच को विन कर लिया। छह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस की बात करूं, वेस्ट इंडीज टीम ने दो सौ सात का टारगेट सेट किया, टीम इंडिया ने दो सौ रन बना के इस मैच को विन कर लिया। तो यहां से साबित होता है कि भाई जो पिच थी बैटिंग पैराडाइज है, लेकिन उस पिच पे बल्लेबाज जो बल्लेबाज बल्लेबाजी करेंगे उन पर डिपेंड करता है कंडीशन का वो लोग कितने अच्छे से यूज कर पाएंगे। बाकी दोस्तों अब आप लोग इस बॉलिंग चार्ट को देखिए और इस बॉलिंग चार्ट के माध्यम से समझिए कि भाई इस मैच के अंदर जो गेंदबाज पंजाब के रहेंगे उनको टीम के कप्तान शिखर धवन कैसे यूज करते हैं। सबसे पहली बात दोस्तों, पंजाब की जो टीम है पहला मैच कोलकाता टीम के साथ खेला, तो इनकी टीम के जो गेंदबाज है सत्रह से बीस ओवर में ज्यादा गेंदबाजी नहीं कर पाए थे, यानी इनकी टीम के गेंदबाजों ने सिर्फ एक मैच ऐसा हुआ है जब सत्रह से बीस में गेंदबाजी की है, अदरवाइज दोस्तों इनकी टीम के गेंदबाजों ने सोलह ओवर तक गेंदबाजी की है। अब दोस्तों पंजाब की टीम ने क्या किया है, नई गेंद के साथ सैम करन को गेंदबाजी कराई है और नई गेंद के साथ अर्शदीप को गेंदबाजी दी है। इसके बाद दोस्तों हरप्रीत बरार जो है गेंदबाजी कम मिली है, दो टी ट्वेंटी मैच में तीन ओवर है और टीम इनको सोलह ओवर तक की गेंदबाजी देगा, चांस कम है कि सोलह ओवर के बाद इनको गेंदबाजी मिले। नाथन एलिस की बात करें, दो ओवर दोस्तों पावर प्ले में गेंदबाजी मिली है, इसके बाद सिकंदर रजा को एक ओवर पावर प्ले में गेंदबाजी मिली है। फिर दोस्तों जब गेम दूसरे फेस में शिफ्ट होगा तो आप यहाँ पे देखिए टीम के जो लेग स्पिन गेंदबाज है राहुल चहर, वो आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे और राहुल चहर को दोस्तों टीम ट्राई करेगा सोलह ओवर तक कंप्लीट गेंदबाजी करवा दी जाए। इसके अलावा सिकंदर रजा की कुछ गेंदबाजी बची है तो सात से ग्यारह में सिकंदर को ज्यादा यूज किया जा रहा है कंपैरिजन में बारह से सोलह के। इसके अलावा नाथन एलिस को गेम के सब फेस में कम से कम एक ओवर गेंदबाजी मिल रही है। फिर सत्रह से बीस ओवर के बीच में दोस्तों बात करें तो पंजाब की टीम ने दो ओवर सैम करन को दिए है, एक ओवर अर्शदीप को दिया और एक ओवर नाथन एलिस को दिया है। यानी कि पंजाब की टीम ने सत्रह से बीस ओवर के अंदर सैम करन पे ज्यादा भरोसा किया है, यानी कि सैम करन एक से छह और सत्रह से बीस ओवर में ज्यादा गेंदबाजी करते आपको नजर आ सकते हैं। तो यहां से दोस्तों ये सारी इंफॉर्मेशन जो मैं आपको शेयर कर रहा हूं इसको भी आपने अपने दिमाग में सेट करना है। बाकी दोस्तों अगर आपने अभी तक इंडिया की फास्टेस्ट ग्रोइंग फैंटेसी ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो मेरे भाई वेट किस बात का, जल्दी से डाउनलोड कर लो।
लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है ना जिसके ऊपर आप लोग इन्वेस्टमेंट करके कम एंट्री फीस में ज्यादा प्राइस विन कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए दोस्तों, अगर आप इस प्लेटफॉर्म पे एक हेड टू हेड कॉन्टेस्ट ज्वाइन करेंगे जिसमें टोटल विनिंग दस हजार रुपए की है तो आपको एंट्री फीस पे करनी है पांच हजार एक सौ निन्यानवे रुपए, जबकि दूसरे प्लेटफॉर्म पे सेम कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करते हैं तो आपको पांच हजार सात सौ पचास रुपए पे करना पड़ेगा। तो आपको साफ तौर से नजर आ रहा है कि इस प्लेटफॉर्म के ऊपर जो एंट्री फीस है वो काफी कम है और इसके चलते दोस्तों आप कम पैसों में ज्यादा विन यहाँ पे कर पाएंगे। अगर आपने डाउनलोड नहीं किया, डाउनलोड कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। बाकी दोस्तों ये वेन्यू पे काफी अच्छा बैटिंग पैराडाइज विकेट है, तो एवरेज स्कोर आपको ऊपर नजर आ रहा है, प्लस में बैटिंग पैराडाइज विकेट है तो पिछले पांच टी ट्वेंटी मैच के अंदर जो बल्लेबाज हैं उन्होंने गेंदबाज के कंपैरिजन में ज्यादा फैंटेसी पॉइंट दिलाए हैं। लेकिन दोस्तों अगर बात की जाए हैदराबाद की टीम की, तो रिसेंट टाइम में हैदराबाद की टीम की बल्लेबाजी अच्छी नहीं रही है, क्योंकि आईपीएल में खेले दो टी ट्वेंटी मैच और दोनों टी ट्वेंटी मैच में टीम की बैटिंग कोलैप्स हुई है और टीम का औसतन स्कोर एक सौ छब्बीस है, जबकि टीम के गेंदबाजों की जो रिक्वायरमेंट है वो एक सौ अस्सी की रही है। तो दोस्तों आपको एक बात समझ आ रही है भाई, आज इस टी ट्वेंटी मैच में मैं grand league को टारगेट कर रहा हूं और मैंने ये सोचा है grand league के अंदर विन कर, मैं टीम बनाई है कि भाई आज इस मैच में हैदराबाद का टीम विन करेगा। तो हैदराबाद की टीम इस मैच को कैसे विन कर सकते हैं, दो ही तरीके हैं। पहला तरीका यह है कि हैदराबाद की टीम के जो बल्लेबाज हैं वो टीम को सिर्फ एक सौ छब्बीस के आसपास अप्रोक्सीमेटली रन बना के दे सकते हैं, यानी कि हैदराबाद टीम के जो गेंदबाज हैं वो इस टी ट्वेंटी मैच में जबरदस्त गेंदबाजी करें और पंजाब की टीम को इसी टारगेट की रेंज में रोक दे। दूसरा तरीका यह है कि दोस्तों हैदराबाद की जो टीम वो अपने बल्लेबाजों के बलबूते पे टी ट्वेंटी मैच में विन करे, यानी इनका टीम कम से कम दो सौ का टारगेट सेट करे और उसके बाद इनका टीम अपोनेंट टीम को एक सौ अस्सी की रेंज में रोक दे। तो आपको समझ आया कैसे आप लोग टीम कॉम्बिनेशन grand league के दो यहां से तैयार करेंगे। और स्मॉल लीग में तो दोस्तों आपने क्या करना है मैं आपको समझा ही रहा हूं। grand league की बात करें पंजाब टीम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो देखिए अगर आप पंजाब टीम को विन करा रहे हैं तो सिंपल सी बात, एक बार फिर से मान लो कि पंजाब का टीम बड़ा टारगेट सेट करेगा और उसकी टीम लगभग उस टारगेट को बचा लेगा। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग अपने फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना फैंटेसी की फील्ड में ढेर सारा पैसा विन कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं पंजाब टीम के बल्लेबाजों के बारे में। सबसे पहले दोस्तों प्रभ सिमरन की बात की जाए, पहले मैच में तेईस, दूसरे मैच में साठ। और मैंने प्रभ सिमरन के बारे में आपको क्या कहा है कि प्रभ सिमरन एक ऐसा बल्लेबाज है जो हर एक गेंद को मारना पसंद करता है। शायद ही कोई ऐसी गेंद होगी जिसमें प्रभ सिमरन जो है डिफेंस करे, हर एक गेंद पे बल्ला चलाएगा, हर एक गेंद पे बल्ला चलाएगा जब तक दोस्तों टाइमिंग हो रहा है प्रभ सिमरन की रन स्कोर हो रहे हैं, और जब गेंद पे टाइम नहीं हो पाएगा आउट हो जाएगा। पिछले मैच में दोस्तों पंजाब की टीम को जबरदस्त स्टार्ट मिल चुका था, उसके बाद उन्होंने जेसन होल्डर की गेंद पे शॉट मारा, टाइम नहीं किया, बटलर ने शानदार कैच इनका लपक लिया। लेकिन दोस्तों इनकी जिस तरह की बल्लेबाजी और जिस तरह यहाँ पे पिच रहेगा उसको देखते हुए प्रभ सिमरन को फैंटेसी टीम में जगह दूंगा। फिर दोस्तों बात करें शिखर धवन का, तो देखिए शिखर धवन दोस्तों यहाँ से एंकर का रोल प्ले करेगा, ये चीज आपको समझा रहा हूं, यानी कि एक छोर से टिक के बल्लेबाजी करेगा, दूसरे छोर से जो बल्लेबाज आके बल्लेबाजी करेंगे वो दोस्तों ताबड़तोड़ यहाँ बल्लेबाजी करेंगे। और शिखर धवन भी जो है दोस्तों बारह से चौदह ओवर तक ही टिक के बल्लेबाजी करेगा, उसके बाद ये भी रन रेट को एक्सीलेट करने को देखने वाला है। अब दोस्तों देखिए आपको मैं बता दूं, शिखर धवन जो है अपनी मर्जी का मालिक है, जब चाहेगा रन स्कोर करेगा और जब चाहेगा तब रन स्कोर नहीं करेगा। आप कहोगे भाई ऐसे कैसे, तो मैं आपको समझा दूं। देखिए जब शिखर धवन बल्लेबाजी करेगा, जब तक ही सीधे बल्ले के साथ बल्लेबाजी करेगा, सिंगल डबल करता रहेगा, आराम से पच्चीस तीस रन की गारंटी आपको देता है। लेकिन जब दोस्तों रन रेट को एक्सेलेरेट करने की बारी आती है तो शिखर धवन दोस्तों थोड़े क्रिएटिव शॉट मारता है, या तो स्पिन गेंदबाजों को स्वीप करेगा स्पिन गेंदबाजों को रिवर्स करेगा, तेज गेंदबाजों को दोस्तों स्कूप करने का ट्राई करेगा, थर्ड मैन के ऊपर से मारने का ट्राई करेगा, तो उस केस में आउट होने के चांस इंक्रीज हो जाते हैं, क्योंकि कभी कभार गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं होता तो आउट हो जाते हैं। और इसलिए दोस्तों ऑफ ब्रेक गेंदबाजों की चौवालीस बॉल में तीन बार और लेग स्पिन की चौसठ बॉल में तीन बार ही आउट हो रखे हैं। बाकी अपोनेंट टीम के गेंदबाजों से बात करें तो दोस्तों देखिए आज इस टी ट्वेंटी मैच में इनके सामने में चेकआउट करना है वॉशिंगटन सुंदर को, तो सुंदर ने चौवालीस बॉल के अंदर इनको छत्तीस रन दिए हैं। और दोस्तों मैं धवन का बता दूं, आज इस टी ट्वेंटी मैच में जो फारूकी है ना, इनके सामने बैटल चेक होने वाली है, क्योंकि फारूकी की ग्यारह बॉल में रन बारह किया, एक बार आउट हुआ है। और फारूकी दोस्तों एक ऐसा गेंदबाज है जिसकी गेंदबाजी मैंने बांग्लादेश के अंदर देखी थी कि जब बांग्लादेश टीम के लेफ्ट हैंड बल्लेबाज बल्लेबाजी करते थे तो फारूकी उनके सामने जबरदस्त गेंदबाजी किया करते थे। तो दोस्तों शिखर धवन लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है, तो इस टी ट्वेंटी मैच में मान लेता हूं सुंदर को तो फिर भी रिस्पेक्ट मिल जाएगा, लेकिन मेन दिक्कत मुझे फारूकी से है। तो ये चीज दोस्तों आपको ध्यान रखना, अगर आप लोग चाहते हैं कि आज इस मैच में धवन का बल्ला चले तो गेम के इनिशियल फेज में फारूकी को रिस्पेक्ट देना बनती है। अब बात करते हैं नंबर तीन पे, राजा पक्ष पिछले मैच में रिटायर्ड आउट हो गए थे और दोस्तों रन स्कोर एक ही कर पाए। इस टी ट्वेंटी मैच में लगता है वापस से इस मैच में खेलने का चांस मिलेगा, फिलहाल टॉस से पहले मेरी फैंटेसी टीम में नहीं है। इसके बाद बात करें जितेश शर्मा, दोस्तों टीम के कीपर बल्लेबाज है, लेकिन इनको कौन परेशान करता है, ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज। अब दोस्तों अपोनेंट टीम है हैदराबाद, और हैदराबाद की टीम में आपको ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज नजर नहीं आएगा, लेकिन अगर हैदराबाद की टीम आज इस टी ट्वेंटी मैच में अभिषेक को खिला रही है तो मैं कहूंगा सिर्फ खिलाने से कुछ नहीं होगा, उसका गेंदबाजी में भी आप लोग यूज कीजिए। अगर अभिषेक को गेंदबाजी में यूज करते हैं तो परफॉर्मेंस मिलने के चांस इंक्रीज होंगे। बाकी आदिल राशिद ने राजा पक्षे को दो बॉल में छह रन देके एक बारी आउट कर दिया। इसके बाद दोस्तों आगे चलें तो फिर भाई आपके पास सिकंदर रजा, सिकंदर रजा को भी टॉस के बाद देखना कि अपोनेंट टीम ने ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज को खिलाया है तो ठीक है, नहीं खिलाया तो परफॉर्मेंस करने के चांस थोड़े इंक्रीज हो सकते हैं। शाहरुख की बात करें तो भाई स्पिन गेंदबाजों के सामने स्ट्राइक रेट थोड़ा कम रहा है, तेज गेंदबाजों के सामने जबरदस्त स्ट्राइक रेट के साथ बल्लेबाजी की है। फिलहाल सिकंदर रजा आईपीएल 2023 के पिछले दोनों टी ट्वेंटी मैच में भाई ऑफ ब्रेक गेंदबाजों के सामने आउट हुआ है। इसके बाद दोस्तों बात करें अपोनेंट टीम के गेंदबाजों के सामने तो सिकंदर रजा फारूकी के सामने खेला, तेरह बॉल में अठारह किया, एक बारी आउट हुआ। अब दोस्तों ये बॉलिंग चार्ट रहा, इस बॉलिंग चार्ट के माध्यम से आप पता लगा लीजिए कि गेम के कौन से फेस में आज इस टी ट्वेंटी मैच में हैदराबाद टीम के कप्तान अपने गेंदबाजों का यूज करने वाले हैं, और उससे दोस्तों आपको अनुमान लग जाएगा कि इस मैच में कौन से फेस में पंजाब टीम का कौन सा बल्लेबाज बल्लेबाजी करेगा और कैसे आपने अपनी फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन तैयार करनी है। अब दोस्तों आप लोग सच्चे दिल से बताइएगा, जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको इस वीडियो में शेयर की, ये इन्फॉर्मेशन देखने के बाद आपको ऐसा अनुमान नहीं लगा पा रहे या आप ऐसा अनुमान लगाने में कामयाब नहीं हो पा रहे कि यार आज इस मैच में ये बल्लेबाज इतने रन बना सकता है, या फिर अगर इस बल्लेबाज ने रन बनाए तो ये गेंदबाज फ्लॉप होगा, अगर इस गेंदबाज ने विकेट चटकाए तो ये बल्लेबाज हिट हो सकता है। तो दोस्तों मतलब कि आपको जब पूरा लॉजिकल प्रेडिक्शन आज इस टी ट्वेंटी मैच का मिल चुका है तो मेरे भाई वेट किस बात का है, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि आपके लाइक के चलते मुझे आपका प्यार और सपोर्ट मिलेगा, जिसके चलते इस तरह का शानदार कंटेंट बना पाऊंगा। और साथ ही में अगर आप लोग आज के बाद रोजाना इसी तरह के शानदार वीडियोस देखना चाहते हैं लेकिन आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वेट किस बात का, जल्दी से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करोगे तभी तो आपको रोजाना हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे, और दोस्तों जब नोटिफिकेशन मिलेंगे तभी तो आपको इन्फॉर्मेशन मिल पाएगा कि हमारा वीडियो आ गया, और वीडियो आ गया तो वीडियो में शेयर की गई इन्फॉर्मेशन का यूज करते हुए आप लोग शानदार टीम कॉम्बिनेशन बना ढेर सारा पैसा विन कर सकते हैं।
वैसे दोस्तों बाय द वे आपको बता दूं कि अगर आपने Rario पे भी साइन अप नहीं किया, मैं आपको रोजाना कहता हूं साइन अप कर लो, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, क्योंकि Rario पे 100% कंफर्म विनिंग आप कर सकते हैं। कैसे? सबसे पहली बात दोस्तों आपको बता दूं कि Rario के ऊपर आपने साइन अप नहीं किया, साइन अप कर लो। यहाँ पे आपको तीन मैचेस में तीन बड़ी grand league दिखाई दे रही है, जैसे कि बत्तीस लाख, चालीस लाख और बत्तीस लाख की, ठीक है। ये दोस्तों तीन बड़ी grand league आपको दिखाई दे रही है। आप इस grand league के अंदर फ्री में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। टीम कॉम्बिनेशन आपने बनाना है सिर्फ तीन प्लेयर का, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल पिछला मैच दिल्ली की टीम ने खेला है राजस्थान की टीम के साथ, उस टी ट्वेंटी मैच में तीन प्लेयर के साथ फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाया। टीम में डेविड वार्नर को कप्तान बना दिया, शिमरोन हेटमायर मेरी फैंटेसी टीम में थे और दोस्तों जेसन होल्डर थे, ठीक है। तो उसी टी ट्वेंटी मैच के अंदर देखिए जो मेरा रैंक है वो इक्यासी आया और दोस्तों मैंने इस मैच के अंदर कम से कम आप मानोगे नहीं नौ सौ, आठ सौ या नौ सौ रुपए विन किए हैं। तो दोस्तों आप कहोगे आठ सौ, नौ सौ रुपए कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन दोस्तों जब आप ये पैसे फ्री में विन करते हैं तो वो बड़ी बात है। तो इसलिए कह रहा हूं भाई साइन अप नहीं किया, साइन अप कर लो। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है राजस्थान दिल्ली टीम का मैच नौ सौ साठ रुपए, मुंबई चेन्नई टीम का मैच एक सौ साठ रुपए विन किए। अगर दोस्तों आपको नहीं पता Rario पे कैसे खेलना है, कैसे कार्ड को परचेज करना है, तो उसके लिए मैंने एक स्पेशल वीडियो बना रखा है, आप जाके मेरे उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों मैं आपको कह रहा हूं आपके जैसे ना जाने कितने लोग होंगे जो रोजाना Rario के बारे में सुनते हैं, लेकिन दोस्तों जब वो लोग इस ऐप पे खेलते हैं तो उनको पता चलता है कि नितेश भाई ने क्या शानदार ऐप के बारे में बताया है और खेलने के बाद उनको पता चलता है कि इस ऐप के थ्रू वो इस आईपीएल में कितना पैसा कमा सकते हैं। अदरवाइज दोस्तों आप लोग सिर्फ आप लोग सिर्फ सुनोगे और काम नहीं करोगे तो कैसे आप विन कर पाओगे। अब बात करते हैं फाइनल फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। सबसे पहले भाई मैंने अपनी फैंटेसी टीम में ऐसा कीपर बल्लेबाज प्रभ सिमरन को शामिल किया। चॉइस की बात करें तो दोस्तों आज इस टी ट्वेंटी मैच में आपके पास ज्यादा कोई चॉइस नहीं है, पंजाब टीम से आप जितेश के साथ इस मैच में जा सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल टॉस से पहले मैंने प्रभ सिमरन को फैंटेसी टीम में ऐसा कीपर बल्लेबाज जगह दी है। बैटिंग से बात करें टॉस से पहले फैंटेसी टीम में शिखर धवन, मयंक और राहुल त्रिपाठी मेरे पास मौजूद है। अगर दोस्तों चेंजेस की बात करें तो आपके पास हैदराबाद की टीम से अनमोलप्रीत सिंह नजर आएंगे, आप अनमोलप्रीत सिंह के साथ जा सकते हैं मयंक अग्रवाल के प्लेस पे। बाकी धवन और त्रिपाठी को मैं फैंटेसी टीम में लेने वाला हूं। ऑलराउंडर पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो दोस्तों मैंने हैदराबाद टीम के कप्तान एडम मैकरम और पंजाब टीम के ऑलराउंडर खिलाड़ी सैम करन को टीम में शामिल किया। टॉस से पहले धवन मेरे कप्तान, सैम करन मेरी फैंटेसी टीम के वाइस कप्तान रहेंगे। यहां दोस्तों चॉइस की बात करें तो आज इस टी ट्वेंटी मैच में आपके पास सिकंदर रजा की चॉइस है, आपके पास वॉशिंगटन सुंदर की चॉइस है। फैसला आपका, आपने लेना नहीं लेना। फिलहाल मैंने दोनों खिलाड़ियों को अवॉइड किया है। गेंदबाजी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, अर्शदीप को टीम में लिया, पंजाब टीम के विकेट टेकिंग गेंदबाज है। नाथन एलिस शानदार गेंदबाजी का लगातार विकेट चटका रहे हैं। फिर दोस्तों मैंने आपको बताया था हैदराबाद टीम के बल्लेबाजों की जो कमजोरी है वो स्पिन गेंदबाजी है, तो हैदराबाद की टीम के सामने जो पंजाब की टीम खेल रही है इनकी टीम में दो लेग स्पिन दो स्पिन गेंदबाज है, हरप्रीत लेग स्पिन है और राहुल, माफ करना हरप्रीत आपका ऑर्थोडॉक्स स्पिन है और राहुल चहर आपका लेग स्पिन है। तो भाई मैंने बड़ा रिस्क लेते हुए दोनों खिलाड़ियों को फैंटेसी टीम में शामिल कर लिया। फिर मैं एक्सपेक्टेशन करता हूं कि जो हैदराबाद की टीम है आज इस टी ट्वेंटी मैच में अकील हुसैन को खिलाए। आप कहोगे भाई हैदराबाद की टीम इस मैच में अकील हुसैन को क्यों खिलाए, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको बताया था जितेश शर्मा, सिकंदर रसा, ये दो ऐसे बल्लेबाज है जिनको परेशान कर सकता है ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज। प्लस में अगर प्रभ सिमरन का विकेट नहीं मिल रहा है तो इनका टीम ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों को वहां भी यूज कर सकता है। तो इसलिए मैं कह रहा था कि आज इस मैच में इनको अकील हुसैन को खिलाना चाहिए। अगर अकील हुसैन खेला तो अकील को फैंटेसी टीम में लूंगा, और अकील दोस्तों इस टी ट्वेंटी मैच में नहीं खेला तो सिंपल सी बात है, मेरे पास उमरान, भुवनेश्वर और नटराजन या आदिल राशिद, ये चार पांच विकल्प रहेंगे। इन चार पांच में से किसी भी गेंदबाज को टीम में ले लूंगा। बस डिपेंडेंसी ये रहेगी कि टॉस के बाद देखना है कौन सी टीम पहले बैटिंग कर रही है, बॉलिंग कर रही है। क्योंकि दोस्तों अगर हैदराबाद की टीम पहले गेंदबाजी करती है तो शायद मैं अपनी फैंटेसी टीम में टी नटराजन को लूं, और हैदराबाद का टीम चेस में गेंदबाजी करे तो शायद से मैं आदिल राशिद के साथ जा सकता हूं। बाकी दोस्तों मैं आपको एक और चीज यहां क्लियर कर दूं कि दोस्तों अगर आपको लगता है कि जो फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन मैंने बनाया इस टीम में आपको चेंजेस करने हैं तो आप चेंजेस कर सकते हैं। और साथ में जो फैंटेसी टीम मैंने आपको शेयर किया इसका ये मतलब नहीं कि यही टीम कॉम्बिनेशन आज इस मैच में चलेगा। आप दोस्तों जो वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन दी है उसके बेस पे दूसरे सिनेरियो के अकॉर्डिंग टीम कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। जैसे कि हैदराबाद का टीम मैच जीतेगा तो क्यों जीतेगा, पंजाब का टीम मैच जीतेगा क्यों जीतेगा, हैदराबाद टीम के बल्लेबाज रन बनाएंगे क्यों बनाएंगे, हैदराबाद टीम के बल्लेबाज रन नहीं बना पाएंगे क्यों नहीं बना पाएंगे, पंजाब टीम के बल्लेबाज रन बनाएंगे क्यों बनाएंगे और रन नहीं बना पाएंगे क्यों नहीं बना पाएंगे। ये सारी इंफॉर्मेशन जो है मैंने आपको इस वीडियो में शेयर कर दी है। अब दोस्तों देखिए ये जो वीडियो मैच स्टार्ट होने से कम से कम सात से आठ घंटा पहले मैं शूट कर रहा हूं। आगे चल के इस मैच को लेकर कोई भी फर्दर मेरे पास इंफॉर्मेशन आएगा वो सारी आपको कहां शेयर करूंगा, telegram channel में। और दोस्तों टॉस के बाद अगर मुझे अपडेट मिलता है कि यार ये जो मैच है बैटिंग पैराडाइज नहीं बॉलिंग पैराडाइज विकेट पे होगा, तो टॉस के बाद टाइम कम बचेगा और इतने कम टाइम में मैं आपको ये सारी इंफॉर्मेशन कहां शेयर कर पाऊंगा, सिर्फ टेलीग्राम में। तो इसलिए दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो आज ये वीडियो देखने के बाद जरूर ज्वाइन कर लेना, जिसका जो लिंक है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। बाकी दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप सबको वीडियो पसंद आया तो आप सबने इस वीडियो को लाइक किया होगा, और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई वेट किस बात का, जल्दी जाओ और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो अब दोस्तों आप सबके साथ एक बार फिर मुलाकात होगी तो उसके बाद telegram channel में। अगर आपने हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लें, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा।